लेबनान के हिजबुल्ला ने पहले इसराइल के लाखो डॉलर्स के ड्रोन को मार गिराया और फिर इसराइल में सबसे भीतर घुस कर उसके दो सैन्ने अड्डो पर एक बड़ा ड्रोन हमला कर दिया हिजपुल्ला की ये वो हमले है जिस से इज्राइली सेना को अभी तक का अभी तक सबसे बड़ा जटका लगा है हिजपुल्ला ने अभी तक इस्राइल के लाखो डॉलर्ज के पाँच ड्रोन्स को मार गिराया है इसके अलावा उसने उत्तरी इसराइल बॉर्डर पर बनी इसराइली सेना की तमाम चौकियों और जासूसी उपकर्णों को मिट्टी में मिला दिया है और अब हिजबुला ने एक बार फिर से इसराइल पर एक बहुत बड़ा हमला किया है दरसल हिजबुला ने उपरी गैलेली पर लेबनानी बॉर्डर के पास बसे मरगैलियट इलाके पर दरजनोर रॉकेट फायर किये है हिजबुला का कहना है कि उसके इन रॉकेट्स को इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम भी इंटरसेप्ट नहीं कर पाया है जिसकी वज़ा से इलाके में हवाई हमले के सायरन नहीं बजे थे वहीं दूसरी तरफ इसराइली सेना ने इस हमले को लेकर अपना आधिकारिक बयानजारी किया है आईडियाफ का कहना है कि कम से कम दस रॉकेट्स को लेबनान बॉर्डर पार करते हुए चिन्हित किया गया है वहीं दूसरी तरफ इसराइली मीडिया का कहना है कि इन में से एक रॉकेट की वज़ा से मुर्गियों के एक बेड़े को काफी नुकसान हुआ है जबकि अन्य रॉकेटों की वज़ा से इलाके में बत्ती गुल हो गई थी हाला कि इसराइली मीडिया ने अभी तक इन हमलों में किसी के हताहत या फिर घायल होने की कोई खबर नहीं दी है इस्राइली मीडिया का कहना है कि हिजबुल्ला के इन हमलों में हवाई हमले के सायरन तक नहीं बजे वहीं दूसरी तरफ इस हमले को लेकर सोशल मीडिया पर भी कई वीडियो सामने आये हैं इन में से एक वीडियो में रात का अंधेरा दिख रहा है और सामने आबादी में घरों की बत्तियां जलती हुई दिख रही है और तभी धमाकों की आवाजे आने लगती है एक ऐसे ही दूसरे वीडियो में एक मकान दिख रहा है जो हमले में शति ग्रस्त हुआ है दावा है कि ये मकान हिजबुला के हमलों में शति ग्रस्त हुआ है आपको बता दे कि हिजबुला ने जिस इलाके में हमला किया है वो किर्यच शमोना के बेहद ही करीब है और किर्यच शमोना पर हिजबुला पहले भी कई ड्रोन और रॉकेट हमले कर चुका है और किज़ुला के वो rip है ये येंवचला क ये ये facto किर्ण है झाल झाल